नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक, स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel mechanical nexus में। आज हम डिस्कस करेंगे hydraulic machine. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे hydraulic machine किसे कहते हैं। देखिए, वह सभी मशीनें जो hydraulic एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती हो या फिर मैकेनिकल एनर्जी को hydraulic एनर्जी में कन्वर्ट करे, उन सभी मशीनों को हम hydraulic machine कहते हैं। जैसा कि मैंने अभी डिस्कस किया, ये मशीनें क्या करती है, या तो ये हमारी hydraulic एनर्जी को, ये hydraulic एनर्जी है, उसको ये चेंज कर देगी मैकेनिकल एनर्जी में, या फिर ये हमारी इसी मैकेनिकल एनर्जी को चेंज कर देंगी hydraulic एनर्जी में। तो इन मशीनों को दोस्तों hydraulic machine कहा जाता है। अब ये देखिए करती कैसे हैं। वह सभी मशीनें जो hydraulic एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती हैं उनको दोस्तों turbine कहा जाता है। ये हमारी टर्बाइंस है। टर्बाइंस क्या करती हैं? टर्बाइंस hydraulic एनर्जी का यूज़ करती हैं और मैकेनिकल एनर्जी प्रोड्यूस करती हैं। अब देखिए किस तरह करती है। यहाँ पे हमारा hydraulic एनर्जी जो होता है वो वाटर से लिया गया है। ये जो वर्ड है hydraulic, इसका दोस्तों मतलब होता है वाटर। ये एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है वाटर, यानी यहाँ पे हम वाटर की एनर्जी को यूटिलाइज करते हैं एज ए hydraulic एनर्जी और उससे हम turbine के थ्रू मैकेनिकल एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं। अब वह सभी मशीनें जो मैकेनिकल एनर्जी का यूटिलाइज करके hydraulic एनर्जी क्रिएट करती हैं उनको हम दोस्तों pump कहते हैं। ये हमारे pump और turbine की डेफिनेशन है। यहाँ पर मैकेनिकल एनर्जी कैसे मिलती है हमारे pump को? किसी भी इलेक्ट्रिक सोर्स से। ये इलेक्ट्रिक सोर्स हमारी मोटर को पावर प्रोड्यूस करती है और हमारा वाटर वाटर सोर्स से टैंक तक ट्रांसफ़र होता है। इसको हम hydraulic एनर्जी कहते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा एक वर्ड आया था वाटर, जिसको hydraulic कहते हैं। तो hydraulic के अंदर दो टाइप की एनर्जी होती है। पहली हम बात करें, पहली एनर्जी होती है उसके अंदर उसकी काइनेटिक एनर्जी। ये काइनेटिक एनर्जी यानी अगर हमारा कोई भी वाटर है, वाटर क्या है, एक टाइप का फ्लूइड है। कैसा फ्लूइड है? इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड है। तो उसके अगर वो फ्लो हो रहा है उसके अंदर एक तरह की काइनेटिक एनर्जी है। Let us से कोई अगर रिवर है, यहाँ पे ये हमारा वाटर अगर फ्लो हो रहा है तो इसके अंदर दोस्तों काइनेटिक एनर्जी होती है। ये कितनी होती है? ये होती है हाफ एम वी स्क्वायर के इक्वल में। अब सेकंड एनर्जी की बात करें हैं, सेकंड एनर्जी होती है हमारी पोटेंशियल एनर्जी।
अब क्या होगा, ये वाटर हमारा फ्लो हो रहा है किसी रिवर के थ्रू, हमने इसे स्टोर कर दिया। यहाँ पे हमारा वाटर फ्लो हो रहा था, यहाँ पे हमने एज ए ऑब्स्ट्रक्शन एक डैम क्रिएट कर दिया, ये डैम है। अब क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे जो वाटर है अब स्टेबल पोजीशन पे आ गया, रुक गया है। यहाँ पे जो भी वाटर आ रहा है वो एक कलेक्ट होता जा रहा है और एक इसकी पर्टिकुलर हाइट बनती जा रही है। तो यहाँ पे कैसी एनर्जी है, यहाँ पे हमारी पोटेंशियल एनर्जी जनरेट हो गई। तो हम इस पोटेंशियल एनर्जी का यूज़ करते हैं किसी भी सर्ज टैंक के पास होकर जब ये फ्लो होता है किसी भी पाइपलाइन से, तब यहाँ पे सबसे पहले इस पोटेंशियल एनर्जी को काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है। फिर यही काइनेटिक एनर्जी इस पाइपलाइन में नोजल के रूप से बाहर आती है और हमारे व्हील्स को रोटेशन देती है। ये व्हील्स हमारी मैकेनिकल एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं और इसी मैकेनिकल एनर्जी से हम इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करते हैं। तो हमारी एनर्जी काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी होती है और पोटेंशियल एनर्जी हमारी mass into gravitational force into height होती है। तो दोस्तों ये था हमारा काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी के बारे में, और ये थी हमारी hydraulic एनर्जी और मैकेनिकल एनर्जी के बारे में। तो हमारा जब हमारी turbine भी नहीं थी तो उससे पहले दोस्तों एक वाटर व्हील था जिसको वाटर व्हील कहा जाता है। Turbine हमारा वाटर व्हील का ही एडवांस फॉर्म है। वाटर व्हील्स क्या था, ये एक व्हील्स था जिसके चारों तरफ हमारी पेरीफेरी में कुछ बकेट शेप का स्लोट्स था। जब भी वाटर इसे टकराता था तो इसको रोटेशन देता था। तो ये सबसे पहले प्रपोज जो किया था उनका नाम था लियोनार्डो दा विंची ने। उन्होंने इसको प्रपोज किया। बाद में एक इटालियन आर्टिस्ट ने इसको मतलब बनाया। फिर बाद में चल के गैलीलियो ने इसमें इसका प्रिंसिपल दिया और इसका मैथमेटिकल सॉल्यूशन दिया। फिर एंड में जाकर 1824 में बर्डिन नाम का एक फ्रेंच साइंटिस्ट था, उसने फर्स्ट वाटर व्हील को इन्वेंट किया। कैसे? उसने इसमें गाइड वेन ऐड किए और इसका फर्स्ट प्रैक्टिकल यूज किया। तो 1824 में हमारी वाटर व्हील एग्जिस्टेंस में आई और turbine जो होती है वो वाटर व्हील का ही एक विस्तृत रूप है, एडवांस रूप है। तो दोस्तों ये था हमारा hydraulic machine के बारे में। Thank you for watching.